हम वो कलेक्टर नहीं जिनका तबादला फूंक मार के किया जा सके। कलेक्टरी तो हम शौक के लिए करते हैं, रोजी रोटी के लिए नहीं। दिल्ली तक बात मशहूर है कि राजपाल चौहान के एक हाथ में पाइप और उसकी जेब में उसका इस्तीफा रहता है। जिस रोज इस कुर्सी पे बैठकर हम इंसाफ नहीं कर सकेंगे, उस दिन हम इस कुर्सी को छोड़ देंगे। समझे राजा साहब, समझे। जानी, हम तुम्हें मारेंगे और ज़रूर मारेंगे, लेकिन वो बंदूक भी हमारी होगी, गोली भी हमारी होगी, और वो वक्त वो भी हमारा होगा, वो भी हम। जानी, हम तुम्हें वो मौत देंगे जो ना कभी किसी कानून की किताब में लिखी होगी और ना किसी मुजरिम ने कभी सोची होगी। राजा के गम को किराए के रोने वालों की ज़रूरत नहीं होती चिनाय साहब, किराए के रोने वालों की ज़रूरत नहीं होती। शेर को बिच्छू और सांप काटा नहीं करते, बल्कि दूर दूर से रेंगते हुए निकल जाते हैं। इस बात को याद रखना। ताकत पर तमीज़ की लगाम ज़रूरी है, ताकत पर तमीज़ की लगाम ज़रूरी है, लेकिन इतनी नहीं कि वो तमीज़ बुज़दिली बन जाए। या अपना तो एक उसूल है, पहले बात फिर मुलाकात, और ज़रूरत पड़े तो फिर लात। एक बात को याद रखना, हमारे बारे में एक बात मशहूर है, हम आंखों से सुरमा नहीं चुराते, हम आंखें ही चुरा लेते हैं। याद रखिएगा, आंखें चुरा लेते हैं। ये बच्चों के खेलने की चीज़ नहीं, हाथ कट जाए तो खून निकल जाता है, खून निकल जाता है। याद रखना, आपके हसीन पैर ज़मीन पे मत रखिएगा, वरना मैले हो जाएंगे, मैले हो जाएंगे, मैले हो जाएंगे। काश तुमने हमें आवाज़ दी होती, काश तुमने हमें आवाज़ दी होती तो हम मौत की नींद से भी उठकर आ जाते, मौत की नींद से। राजस्थान में हमारी भी ज़मीनात है और तुम्हारी जैसी हैसियत के ज़मींदार हमें रोज़ सुबह सलाम करने हमारी हवेली पर आते हैं, हमारी हवेली पर।